अस्सलाम वालेकुम मैं हूं आयशा ख़ान और आप देख रहे हैं Khanay Shanay. Khanay Shanay में आज आपको सिखा रही हूं मैं chanekidalgosht, जो कि कॉमन नहीं है लेकिन बहुत मज़े का लगता है, बहुत मज़े का बनता है। जब आपके पास पकाने के लिए कुछ नहीं होता, समझ नहीं आ रहा था क्या बनाएं, ऐसे में ये एक बेहतरीन चॉइस है। तो चलें Recipe स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए मैंने लिया है एक पाव गोश्त। आप अपने घर की ज़रूरत के मुताबिक ले लीजिए। एक पाव गोश्त में एक मीडियम प्याज जो है वो स्लाइस करके डालिए, एक टेबल स्पून लाल मिर्च, एक टेबल स्पून से थोड़ा कम नमक और एक टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर, एक टीस्पून थोड़ा हल्का हल्दी डालिए, एक टेबल स्पून भर के जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है और एक कप के जितना इसमें मैंने पानी डाला है, क्योंकि मैं कुकर में बना रही हूँ। अगर आप कुकर से हट के बना रही हैं तो आप दो कप पानी डाल सकते हैं। इसमें आधा कप जितना मैंने तेल डाला है, क्योंकि चने की दाल जो है सोक करती है तेल को, इसलिए तेल इसमें थोड़ा ज़्यादा जाएगा। अब इसमें मैंने कवर करके सीटी लगा दी है, तो हम इसे आठ से दस मिनट के लिए कुक करेंगे। पकाने के बाद मैंने गोश्त अलग कर लिया है और टमाटर बॉईल करके छिलका उतार के वो डाल के थोड़े मैश किए हैं मैंने, ताकि शोरबा बन जाए अच्छा सा। और जब वो भुन गया है मसाला पूरा, तो फिर वापस मैंने इसके अंदर जो बॉईल किया हुआ गोश्त है वो डाल के अब इसे दोबारा भूनूंगी। जब ये अच्छे तरीके से भुन गया है तो अब इसमें जो ये बॉईल करके दाल मैंने रखी हुई है वो दाल एक कप के जितनी ऐड करूँगी। क्योंकि गोश्त हमारा एक पाव है इसलिए इसमें एक कप दाल इनफ है। आप अपनी चॉइस के हिसाब से कर सकती हैं। फिर इसमें दो हरी मिर्चें मैंने खुशबू के लिए ऐड किए हैं और इसे पाँच से सात मिनट पकाएंगे। बस ये रेडी है। और इसमें गार्निश किया है मैंने बारीक चॉप किया हरा धनिया और हमारा chane ki dal gosht जो है बहुत मज़ेदार खुशबूदार सा बिल्कुल तैयार है। आप इसे चावल के साथ, नान के साथ और घर की बनी हुई रोटी के साथ, जिसके साथ खाना चाहें खा सकते हैं। ये सबके साथ बहुत मज़े का लगेगा। तो मिलते हैं फिर अगली किसी मज़ेदार सी Recipe के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।